Hello friends, welcome to my channel. कैसे हो आप सब? आज हम अलसी की pinni बनाएँगे। अलसी हमारी हेल्थ के लिए काफ़ी ज़्यादा अच्छी होती है, हमारे बालों के लिए अच्छी होती है, हृदय के रोगियों के लिए भी काफ़ी ज़्यादा अच्छी होती है। इसमें काफ़ी मात्रा में विटामिन ई पाया जाता है, पोटाशियम, आयरन, कॉपर, जिंक वगैरह अच्छी मात्रा में पाया जाता है। चलिए अलसी की pinni बनाना स्टार्ट करते हैं। इसके लिए मैंने अलसी ली है, अलसी मैंने पिसी हुई अलसी ली है, इसे हल्का सा भून लेंगे। और दूसरी साइड में मैंने घी को मेल्ट होने के लिए रखा हुआ है, इसे हल्का सा ही भूनना है और घी हमारा मेल्ट हो रहा है। और साथ में ही हम इसमें इसमें हम कमरकस डालेंगे। कमरकस को हल्का सा भून लेंगे और फिर इसका हम पाउडर बना लेंगे ग्राइंड करके। दूसरी ओर हमारा जो घी है मेल्ट हो चुका है और उसमें हम अलसी को डाल देंगे। धीरे धीरे करके हम अलसी को डालेंगे। इसमें मैं जो भी इंग्रेडिएंट डालने वाली हूँ मैंने पहले से भून कर ग्राइंड कर लिए हैं, यानी कि जो सौंफ अजवाइन होती हैं उसे भी मैंने अच्छे से भून कर, हल्का सा भून कर उसे ग्राइंड कर लिया है। तो सभी चीज़ें मैंने ग्राइंड करी हुई हैं और सिर्फ इसमें हम मिक्स करेंगे। अब इसमें मैंने सोआ का आटा डाला है। सोआ जो होता है हमारी हेल्थ के लिए काफ़ी ज़्यादा अच्छा होता है। तो सोआ का मैंने लड्डू की recipe भी अपलोड की हुई है, उसका लिंक भी डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दूँगी, आप ज़रूर चेक करिएगा। सोया के लड्डू होते हैं ना, वो काफ़ी ज़्यादा टेस्टी होते हैं और हेल्दी होते हैं। और इन्हें मैं अच्छे से मिक्स कर लिया है मैंने। एक किलो मैंने अलसी ली है और आधा किलो मैंने इसमें सोया का आटा डाला है। अब इसमें हम शक्कर डालेंगे। मैंने एक किलो शक्कर डाली है। आप अपने टेस्ट के अकॉर्डिंग शक्कर कम ज़्यादा कर सकते हैं, जितना मीठा आपको पसंद हो उस हिसाब से आप शक्कर डालिएगा। और इन्हें हम मिक्स कर लेंगे। इसे अच्छे से हमें मिक्स करना है सभी चीज़ों को। और साथ में ही हम इसमें ड्राई फ्रूट वगैरह डालेंगे। जो मैंने नारियल का बरूदा डाला है, बादाम को बारीक काट लिया है। आप ड्राई फ्रूट अपने टेस्ट के अकॉर्डिंग, अपनी पसंद के अकॉर्डिंग डाल सकते हैं। अब इसमें मैं सौगी डालूँगी। और जो मैंने इसमें मूँगफली के दाने डाले हैं और साथ में ही सौगी डाल दी है। अब हम इसमें मगज़ डाले हैं, मैंने काफ़ी सारे मगज़ डाल दिए हैं, यानी कि पूजे के बीज। जो मैंने जो कमरकस सबसे पहले की थी उसका मैंने पाउडर बनाकर इसमें डाल दिया है। जो मैंने फूल मखाने का पाउडर बनाकर इसमें डाल दिया है। फूल मखाने को भी मैंने पहले रोस्ट कर लिया था और इसका इस तरह पाउडर बना लिया है। सौंफ अजवाइन का भी पाउडर बनाकर मैंने इसमें डाल दिया है। और सभी चीज़ों को इसमें हम डाल देंगे। आप इसके अलावा कोई और भी इंग्रेडिएंट डालना चाहते हैं तो डाल सकते हैं। जिस सारे जो मैंने इंग्रेडिएंट डाले हैं रोस्ट करके ग्राइंड करके डाले हैं। और इसकी आप फुल वीडियो देखना चाहते हैं तो मैंने पहले एक की pinni की recipe शेयर की हुई है तो उसका लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दूँगी, आप चेक करिएगा। उसमें मैंने सभी चीज़ों को अच्छे से दिखाया हुआ है। जो भी चीज़ें मैंने इसमें डाली हैं, सौंफ, अजवाइन, खाने वगैरह, जो भी चीज़ों को हमें रोस्ट करके ग्राइंड किया है, वो सभी चीज़ों को मैंने अच्छे से दिखाया हुआ है, तो आप उसे ज़रूर देख लीजिएगा। और इस वीडियो में मैं सिर्फ इस सभी चीज़ों को आपको मिक्स करना बता रही हूँ, क्योंकि सभी इंग्रेडिएंट मैंने पहले वाले ही डाले हैं और सिर्फ जो अलसी और सोआ है वो मैंने वीडियो में दिखाया हुआ है कि सोआ और अलसी की pinni हम कैसे बना सकते हैं। और सभी इंग्रेडिएंट पहले वाले ही मैंने डाले हैं और सभी चीज़ों को हम अच्छे से मिक्स कर लेंगे। अगर मिक्स करने में थोड़ी सी प्रॉब्लम हो रही हो तो थोड़ा थोड़ा करके मिक्स कर सकते हैं। मैंने भी थोड़ा मटेरियल इसमें निकाल लिया है एक प्लेट में और आधा आधा करके अच्छे से मिक्स कर लूँगी। और अब इसमें हम घी या ऑयल डाल लेंगे। मैंने पहले जो शुद्ध घी था उससे डाला था। अब हम इसमें जैतून का ऑयल डालेंगे, क्योंकि मैं आधा इसमें घी डालूँगी और आधा जैतून का ऑयल डालूँगी। जैतून के ऑयल को मैंने अच्छे से गर्म कर लिया था ताकि इसमें स्मेल वगैरह ना रहे। अब जितना भी ज़रूरत होगी उसी हिसाब से हम डालते जाएंगे ऑयल, ताकि जो हमारे जो लड्डू हैं अच्छे से बन जाएं। जितनी ज़रूरत होगी उसी हिसाब से हम ऑयल को डालेंगे। आप चाहें तो सिर्फ घी से भी बना सकते हैं। अब चेक कर लेते हैं कि ये लड्डू बन रहे हैं कि नहीं। जी देखिए, जी आसानी से बन रहे हैं। हम इसी तरह सारे अलसी के लड्डू बना लेंगे। जी देखिए कितने अच्छे से बन रहे हैं जी। इसी तरह हम सारे अलसी की pinni बना लेंगे। और जो हेल्थ के लिए काफ़ी ज़्यादा अच्छी होती हैं, जो अलसी होती हैं। सर्दियों में सुबह सुबह चाय के साथ आप जी अलसी की pinni खाएं, काफ़ी ज़्यादा टेस्टी लगती हैं जी और हेल्थ के लिए भी काफ़ी ज़्यादा अच्छी होती हैं। आपको आज की जी मेरी recipe कैसी लगी मुझे कमेंट करके ज़रूर बताइएगा गाइस, और मेरे चैनल को लाइक, सब्सक्राइब और शेयर ज़रूर करिएगा। Thanks for watching.